बच्चों, कैसे हैं बेटा आप सभी? आज हम बात कर रहे हैं कक्षा 12वीं की हमारी जो पाठ्य पुस्तक है अंतरा, अंतरा के काव्य खंड के अंतर्गत मलिक मोहम्मद जायसी की जो कविता है बारहमासा, आज हम उसकी सप्रसंग व्याख्या करेंगे। जैसे कि आपने देखा है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है सप्रसंग व्याख्या, जो कि एग्जाम में 6 मार्क्स का आता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि बेटा अगर आप व्याख्या समझ लेते हैं तो आपको कोई भी प्रश्न उत्तर करने में दिक्कत नहीं आती है। तो चलिए आज करते हैं मलिक मोहम्मद जायसी के बारहमासा की मैं सप्रसंग व्याख्या करना आपको बताती हूँ। अब देखिए बेटा, ये जो 6 नंबर का आता है सप्रसंग व्याख्या, इसमें प्रसंग एक अंक का होता है, संदर्भ भी एक अंक का होता है, व्याख्या 3 अंक और विशेष या काव्य सौंदर्य वो 1 अंक का होता है। इस तरह से ये 6 अंक का प्रश्न आता है। अब आप देख रहे हो कि आपके सामने ये जो बारहमासा है, इसका ये पहला जो पद है, ये हम इसकी सप्रसंग व्याख्या जैसे एग्जाम्स में आती है तो क्या होता है कि कई बार कुछ पंक्तियां आ जाती हैं, पूरा ये पद ना देकर वो कुछ पंक्तियां दे देते हैं जिनकी आपको सप्रसंग व्याख्या करनी होती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें क्या लिखना है। जैसे मान लीजिए इसमें से पूरा ये, या तो ये पूरा पद आ गया या इसकी कुछ पंक्तियां आ गई, तो हम सबसे पहले लिखेंगे प्रसंग। और प्रसंग में हम लिखते हैं बेटा कि प्रस्तुत पंक्तियां भक्ति काल के प्रेम मार्गी शाखा के प्रतिनिधि कवि मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित महाकाव्य पद्मावत के नागमती वियोग खंड के बारहमासा से ली गई है। यानी प्रसंग में आपको कवि और कविता का नाम बताना है। अब बात करते हैं इसके संदर्भ की, तो इसमें कवि ने नागमती के विरह का वर्णन किया है। उसका पति राजा रत्नसेन उसे छोड़कर चला जाता है और नागमती उसके विरह में तड़पती रहती है। तो यहाँ पर बेटा जो ठंड के 4 महीने हैं, अगहन, पौष, माघ और फागुन, उसमें नागमती के विरह का वर्णन किया गया है। तो यहाँ पर अगहन मास में नायिका की दशा का वर्णन किया गया है। अब देखिए पहली लाइन है, अगहन देवस घटा निशि बाढ़ी, दूभर दुख सो जाए किमी काढ़ी। यानी शीत ऋतु में अगहन का महीना शुरू हो गया है। इस महीने में दिन छोटे और रातें बड़ी हो गई है। तो नागमती कहती है, मैं इस असहनीय दुख को कैसे निकालूं, अर्थात यह अब मेरे वश में नहीं है। अगर बेटा आप इन पंक्तियों को समझ लेंगे, क्योंकि ये जो भाषा है ये अवधी है, तो आपको जब सप्रसंग व्याख्या करना होता है तो आपको इन पंक्तियों को पढ़कर उसका अर्थ देना होता है कि हिंदी में ये क्या लिखा हुआ है। तो इसलिए आप इन पंक्तियों को पढ़िए और इस तरीके से उसका अर्थ लिखते चले जाइए।
दूसरा है, अब धनी देवस बिरह बाराती, जरे बिरह जयो दीपक बाती। तो नागमती कहती है, अब पति के वियोग में दिन भी रात के समान दुखदाई प्रतीत हो रहे हैं। मैं तुम्हारे बिना विरह की अग्नि में ऐसे जल रही हूँ मानो दीपक में बाती जल रही है। धनी, धनी का मतलब होता है बेटा स्त्री, और विरह का मतलब होता है वियोग। तीसरी पंक्ति है, कापा हिया जनावा सियु, तोपे जाई होई संग पियू। हिया का मतलब होता है यहाँ पे हृदय, जनावा मतलब प्रतीत हुआ, सियु शीत ठंड, तो तब, और पियू, पियू का मतलब होता है प्रिय। तो नागमती कहती है सर्दी के बढ़ते प्रभाव से मेरा हृदय कांपने लगा है। इस सर्दी का प्रभाव कम हो जाता यदि मेरे संग मेरा प्रियतम यानी कि पति होता। अगली पंक्ति है, घर घर चीर रचा सब काहू, मोर रूप रंग लेगा नाहू। चीर माने कपड़ा, वस्त्र, और नाहू, नाहू का मतलब होता है नाथ। तो क्या कहती है नागमती कि इस ऋतु के अनुरूप प्रत्येक घर में सभी ने कपड़े रंगवा लिए हैं, लेकिन मेरा रूप रंग तो मेरे पति अपने साथ ले गए हैं, अर्थात मैं अपने पति के बिना कैसे श्रृंगार करूं। अगली पंक्ति है, पलटी न बहुरा गा जो बिछोई, अभू फिरे फिरे रंग सोई। पलटी माने पलट कर, बहुरा लौट कर, बिछोई बिछुड़ना, और फिरे फिर से। तो नागमती कहती है मेरे पति मुझे अकेला छोड़कर इस तरह गए कि इतना लंबा समय बीत जाने पर भी उन्होंने मुझे पलट कर नहीं देखा, अर्थात मुझे याद नहीं किया और वापस नहीं आए। अब अगर वह वापस आ जाऊं, आ जाएं तो मैं फिर से अपना वही रूप रंग वापस पा लूंगी। अगली पंक्ति है, सियरी अगिनी बिरहिनी हिय जारा, सुलगी सुलगी दग्धे बे छारा। सियरी मतलब ठंडी और जारा का मतलब होता है जला दिया, दग्धे, दग्धे का मतलब होता है जलना, और भय का मतलब होता है हुई। तो नागमती कहती है बाहर वातावरण में शीतलता है, लेकिन मुझ विरहनी में वियोग की अग्नि सुलग सुलग कर मेरे शरीर को जला रही है और उसे राख किए जा रही है।
अगली पंक्ति, यह दुख दगध न जाने कंतु, जोबन जरम करे भस्मंतु। यानी वो के कंतु का मतलब होता है प्रिय और भस्मन भस्मंतु का मतलब होता है भस्म करना। तो नागमती कहती है मेरे प्रियतम इस दुख को, पीड़ा को, जलन को नहीं जानते। प्रेम के अभाव में मेरा यौवन और जन्म दोनों एक साथ भस्म हो रहे हैं। अब ये बेटा है आपका दोहा कि प्रिय सो कहेहु संदेशड़ा, ए भवरा ए काग, सो धनी बिरह जरी गई, तेहिक धुआं हम लाग। अब नागमती कहती है कि हे भंवरे, हे कौवे, तुम जाकर मेरे प्रियतम को यह संदेश कह दो कि तुम्हारी पत्नी नागमती तो विरह की अग्नि में जलकर मर गई है और उस अग्नि से जो धुआं निकला है वही हमें लग गया है, जिससे हमारा शरीर काला हो गया है। तो ये थी आपकी व्याख्या बेटा। अब जब व्याख्या हम कर लेते हैं तो उसके बाद हमें विशेष या काव्य सौंदर्य, जिसमें हमें भा, भाषा कौन सी है, अलंकार कौन सा है, छंद क्या है, ये सब लिखना होता है। तो काव्य सौंदर्य में आप लिख सकते हो, नागमती की विरह वेदना का मार्मिक चित्रण है, दूभर दुख, किमी काढ़ी, रूप रंग, दुख दगद में अनुप्रास अलंकार है, जरे बिरह जयो दीपक बाती में उत्प्रेक्षा अलंकार का सुंदर प्रयोग है, भाषा अवधि है, छंद दोहा चौपाई है और रस वियोग श्रृंगार है। तो ये था आपका बेटा काव्य सौंदर्य। अब चलते हैं हम अपने दूसरे छंद की तरफ। चलिए अब देखते हैं हम इसका प्रसंग। तो प्रस्तुत पंक्तियां भक्ति काल के प्रेम मार्गी शाखा के प्रतिनिधि कवि मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित महाकाव्य पद्मावत के नागमती वियोग खंड के बारहमासा से ली गई है। प्रसंग तो सेम ही होता है। अब संदर्भ देख लेते हैं। इसमें कवि ने नायिका नागमती के विरह का वर्णन किया है। उसका पति राजा रत्नसेन उसे छोड़कर चला जाता है और नागमती उसके विरह में तड़पती रहती है। यहाँ पूस मास में नायिका की दशा का वर्णन किया गया है। हमने पिछले पद में अगहन मास में देखा था नागमती का विरह कैसे बढ़ रहा था। अब हम देखेंगे कि पूस मास में नायिका की क्या दशा हो रही है। पूस जाड़ थर थर तन कांपा, सूरज जड़ाई लंक दिशी तापा। अब नागमती कहती है कि पूस के महीने में सर्दी इतनी बढ़ गई है कि सूरज के दक्षिण दिशा में जाने से ताप कम हो गया है, इसलिए शरीर थर थर कांप रहा है। जाड़ का मतलब होता है सर्दी।
अगली पंक्ति है, बिरह बाढ़ी बा भा दारुण सियु, कपि कपि मरो लेही हरि जियो। भा का मतलब होता है हो गया और दारुण का मतलब होता है कठिन, सियु माने सर्दी। तो नागमती कहती है कि इस विरह, इस भयानक ठंड में विरह बढ़ गया है। हे प्रियतम, मैं इस शीत में, इस ठंड में कांप कांप कर मरी जा रही हूँ। कंत कहाँ हो लागो हियरे, पत, पंथ अपार सूझ नहीं नियरे। कंत का मतलब पति और हियरे का मतलब होता है हृदय में और पंथ मतलब रास्ता, नियरे निकट। तो नागमती कहती है प्रियतम तुम कहाँ हो, तुम यहाँ आकर मेरे गले से लग जाओ तो मुझे कुछ चैन मिले, मुझे तुम तक आने का रास्ता नहीं सूझ रहा है। सोर सुपेती आवे जूड़ी, जानू सेज हिवंचल बूढ़ी। सोर का, सोर सुपेती होता है जाड़े के जो, जाड़े के समय में जो ओढ़ने बिछाने का वस्त्र होता है ना, रजाई, उसको कहा गया है। जूड़ी माने ठंड, हिवंचल माने बर्फ से ढकी हुई। नागमती कहती है कि मेरी सोर यानी रजाई भी हल्की है, इसे ओढ़ने पर भी जूड़ी यानी ठंड लगती है। बिस्तर इतना ठंडा लगता है कि हिमालय की बर्फ में डूबा हुआ हो, यानी कि इस समय ठंड बहुत अधिक बढ़ गई है, जो कि रजाई है वो भी उस ठंड को नहीं रोक पा रही है। चकई निसी बिछुड़े दिन मिला, हो निसी बासर बिरह कोकिला। निसी माने रात और बासर माने दिन। तो नागमती कहती है कि चकवी रात के समय भले ही चकवे से अलग रहती है, पर प्रातः होने पर प्रिय से मिल जाती है, लेकिन मैं तो रात दिन कोयल की भांति पीयू पीयू की रट लगाए रहती हूँ। रैनी अकेली साथ नहीं सखी, कैसे जियो बिछोही पंखी। रैनी मतलब रात और पंखी मतलब पक्षी। वो कह रही रात के समय कोई भी सखी मेरे पास नहीं होती, तब मैं बिल्कुल अकेली होती हूँ। भला मैं अकेले रहकर बिछड़े पक्षी की भांति किस प्रकार जीवित रहूँ। विरह सैचान भले तन चांडा, जियत खाई मुए नहीं छांडा। अब सचान होता है बाज पक्षी, तो यहाँ पर विरह रूपी जो बाज पक्षी है, चांडा का मतलब होता है प्रचंड, भयंकर। तो नागमती कहती है कि ये विरह रूपी बाज मेरे शरीर पर दृष्टि गड़ाए हुए है, यह मुझे जीते जी खा रहा है, यह मरने पर भी मेरा पीछा नहीं छोड़ेगा।
अब दोहा है, रक्त ढरा मासु गरा हाड़ भय सब शंख, धनी सारस होई ररी मुई आई समेटुहु पंख। अब रकत माने खून, गरा माने गल गया, धनी माने स्त्री और ररी माने रट रट कर, मुई माने मरी। तो नागमती कहती है कि इस विरह के कारण मेरे शरीर का सारा रक्त आंसुओं के माध्यम से बह रहा है, सारा मांस गल चुका है, मेरे मेरी सारी हड्डियां शंख के समान दिखाई दे रही है। मैं सारस की जोड़ी की भांति प्रियतम का नाम रटते रटते मर गई हूँ। अब मैं मरणावस्था में हूँ, अब इस अवस्था में मेरे पंखों को समेट लो। अब देखते हैं इसका विशेष यानी काव्य सौंदर्य। इसका काव्य सौंदर्य देखते हैं। नागमती की विरह वेदना का अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन हुआ है। अतिशयोक्ति का मतलब होता है बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया गया है। विरह बाड़ी, कंत कहाँ, नहीं नियरे, सोर सुपेती आदि स्थलों पर अनुप्रास अलंकार की छटा है। कपि कपि में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। विरह सैचान में रूपक अलंकार है, यानी कि विरह रूपी बाज। भाषा अवधि है, छंद चौपाई दोहा है और वियोग श्रृंगार रस का प्रयोग है। चलिए अब देखते हैं अपना अगला छंद। इसमें सबसे पहले प्रसंग। प्रस्तुत पंक्तियां भक्ति काल के प्रेम मार्गी शाखा के प्रतिनिधि कवि मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित महाकाव्य पद्मावत के नागमती वियोग खंड के बारहमासा से ली गई है। अब संदर्भ देखते हैं कि इस में माघ के महीने में जाड़े से कांपती हुई नागमती की विरह दशा का वर्णन है। वर्षा का होना तथा पवन का बहना नागमती के विरह ताप को बढ़ा रहा है। इसकी पहली पंक्ति है, लागेउ माह परे अब पाला, बिरह काल भयो जड़ जड़ काला। माह का मतलब होता है माघ का महीना लग चुका है, पाला माने ठंड और काल का मतलब होता है समय और जड़ काला मृत्यु। तो नागमती कहती है माघ मास लग गया है, इसके प्रारंभ होते ही चारों ओर पाले का प्रभाव दिखाई देने लगता है। नागमती कहती है कि मेरे लिए तो जाड़े के इन दिनों में विरह मृत्यु के समान हो गया है। पहल पहल तन रुई जो झांपे, ह हली ह हली अधिको हिय कांपे। पहल माने शुरू और तन का मतलब होता है शरीर, ह हली मतलब हिल हिल कर और हिय माने हृदय। तो इस मास में रुई के कपड़ों से जो अपने शरीर को ढककर रखता है वही जीवित बच सकता है। जो पूरे कपड़े नहीं पहनता उसका शरीर हिल हिल कर कांपता रहता है।
आई सूर होई तपुरे नाहा, तेही बिनु जाड़ न छूटे माहा। सूर माने सूरज, तपु माने ताप, नाहा माने पति और माहा का मतलब होता है माघ का महीना। तो नागमती कहती है कि इस भयंकर सर्दी में हे प्रिय, तुम सूर्य की गर्मी बनकर मेरे पास पहुंच जाओ। तुम्हारे आए बिना यह माघ मास का जाड़ा मेरा पीछा नहीं छोड़ेगा। एही मास उपजे रस मूलू, तू तो भंवर मोर जोबन फूलू। एही माने इसी, मास मतलब महीने में, रस मूलू का मतलब होता है श्रृंगार रस और भंवर माने यौवन रूपी जो भंवरा है। वो कह रही है नागमती कि इसी मास में नए रस का संचार होता है जो बसंत के आने पर फूल के रूप में प्रकट होता है। अब तुम्हें भ्रमर बनकर यानी भौरा बनकर यहाँ आ जाना चाहिए। नैन चूवही जस माहुट नीरू, तेही जल अंग लागसर चीरू। नैन का मतलब नेत्र, चूही का मतलब बहते रहते हैं, जस जैसे, माहुट जो माघ मास की वर्षा है, नीरू माने जल और चीरू का मतलब होता है वस्त्र। मेरे नेत्रों से बहने वाले आंसू माघ की वर्षा की झड़ी के समान प्रतीत हो रहे हैं और इस झड़ी के कारण मेरे शरीर के कपड़े गीले हो गए हैं। अब ये ठंडे होकर ना मुझे बाण के समान चुभ रहे हैं। टूटी ही बूंद पर ही जस ओला, बिरह पवन होई मारे झोला। अब नागमती कहती है जब बूंदें टूट कर गिरती हैं तो वह ओलों के समान प्रतीत होती हैं और यह पवन बिरह के रूप में झकोरे मार मार कर मुझे मार डाल रहा है। केहिक सिंगार को पहिर पटोरा, गिया नहीं हार रही होई डोरा। इस समय मैं कोई श्रृंगार भी नहीं कर सकती, ना रेशमी वस्त्र धारण कर सकती हूँ। मैंने गले में हार भी नहीं पहन रखा है क्योंकि मैं स्वयं ही उस हार के डोरे के समान पतली हो गई हूँ। पहिर का मतलब होता है पहनू, पटोरा रेशमी वस्त्र। अब ये आ गया है आपका दोहा। तुम बिनु कंता धनी हरुई तनु तिनुवर भा डोल, तेही पर विरह जराई के चहे उड़ावा झोल। नागमती कहती है हे प्रिय, तुम्हारे विरह में मैं सूख कर बिल्कुल तिनके की भांति हो गई हूँ। मेरा शरीर वृक्ष की भांति हिल रहा है, इधर उधर डोलता है। इस पर भी विरह मुझे जलाकर राख बनाए दे रहा है और राख को उड़ा देना चाहता है। यहाँ कंता का मतलब पति और धनी का मतलब स्त्री, तन का मतलब शरीर, तिनुआ मतलब तिनका।
चलिए अब देखते हैं इसका काव्य सौंदर्य। तो इसमें माघ मास की भयंकर ठंड में नागमती के विरह का वर्णन किया गया है। पहिर पटोरा में अनुप्रास अलंकार है, विरह वर्णन में अतिशयोक्ति अलंकार है, पहल पहल में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, विरह पवन में रूपक अलंकार है, भाषा अवधि है, छंद चौपाई दोहा है और रस है इसमें वियोग श्रृंगार रस। तो चलते हैं अपने अगले छंद की तरफ। फागुन पवन झकोरे बहा। प्रसंग में वही लिखना है बेटा। प्रस्तुत पंक्तियां भक्ति काल के प्रेम मार्गी शाखा के प्रतिनिधि कवि मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित महाकाव्य पद्मावत के नागमती वियोग खंड के बारहमासा से ली गई है। संदर्भ यानी इसमें कवि ने फागुन मास में नागमती की विरह वेदना का मार्मिक वर्णन किया गया है। फागुन पवन झकोरे बहा, चौगुन सियु जाई किमी सहा। नागमती अपनी विरह वेदना का वर्णन करते हुए कहती है कि फागुन मास में तेज और ठंडी हवाएं चल रही है, जिससे सर्दी चार गुना बढ़ गई है, अब इसे सहना कठिन हो गया है। तन जस पियर पात भा मोरा, बिरह न रहे पवन होई झोरा। वह वियोग के कारण बहुत कमजोर और पीली पड़ गई है, जिससे इस माह में चलने वाली तेज हवाएं भी वह सहन नहीं कर पा रही है। तरीवर झरे झरे बन ढाका, भई अनपत फूल फर साखा। अनपत होता है पत्ते रहित। प्रकृति में पुराने पत्ते गिर गए हैं, ढाक के वन पत्ते रहित हैं, लेकिन वहीं दूसरी ओर पेड़ों पर नई कोपलें फूट रही हैं, नए पत्ते और फूल आ रहे हैं। करिन बनाफती कीन हुलासु, मोह कहाँ भा जग दून उदासु। बनाफती का मतलब होता है वनस्पति और हुलासु का मतलब होता है उत्साह। नागमती कहती है कि चारों ओर वनस्पति और लोगों में फिर से उल्लास भर आया है, पर मेरे जीवन की उदासी तो दुगनी हो गई है। फाग करही सब चाचरी जोरी, मोही जिय लाई दीनी जसी होरी। इस मास में सब लोग मिलजुल कर फाग का आनंद ले रहे हैं और चाचर खेल रहे हैं। मेरे हृदय में तो विरह की होली की आग जल रही है, क्योंकि उसका पति उसके साथ नहीं है। इसलिए जब ये लोग चाचर खेल रहे हैं तो इसे देखकर नागमती के विरह में अग्नि जल रही है। जो पे पेही जरत अस भावा, जरत मरत मोही रोस ना आवा। मेरे प्रिय को मेरा इस तरह से जलना अच्छा लगता है तो ठीक है, मुझे इसमें कोई दुख नहीं है।
राती हूँ देवस इहे मन मोरे, लागो कंत छार जेऊ तोरे। मैं दिन रात अपने मन में पति से मिलने की बात सोचती हूँ। मैं तो राख बनकर उनके हृदय से लग जाना चाहती हूँ। छार मतलब राख। ये दोहा है बेटा। यह तन जारो छार के कहो कि पवन उड़ाओ, मकु तेही मारग होई परो, कंत धरे जहाँ पाऊँ। अब नागमती की एक ही इच्छा बची है कि उसका शरीर विरह की अग्नि में जलकर राख बन जाए और उसके शरीर रूपी राख को पवन उड़ाकर उस मार्ग में डाल दे जहां उसके पति चरण रखें। इस प्रकार वह अपने पति को स्पर्श कर लेगी। अब देखते हैं इसका काव्य सौंदर्य। तो नागमती की विरह वेदना का बड़ा ही मार्मिक चित्रण किया गया है। उपमा, रूपक, अनुप्रास अलंकारों का प्रयोग है। वियोग श्रृंगार रस है। भाषा अवधि है और जो छंद है वो चौपाई दोहा है। तो बेटा उम्मीद करती हूँ कि ये नागमती वियोग खंड के जो बारह मासा की सप्रसंग व्याख्या थी, मैंने आपको एक एक पंक्ति का बहुत अच्छे तरीके से अर्थ बता दिया है। तो अब आपको एग्जाम्स में सप्रसंग व्याख्या करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। धन्यवाद।